हेलो दोस्तों, a very good afternoon to all of you. Welcome back again to the live session. स्वागत है आप सभी का लाइव session में एक बार फिर से। और आज का हमारा जो session है that is the final revision session before the examination. तो हमारा जो सितंबर का एग्ज़ाम होने वाला है उसके पहले फाइनल रिवीजन की क्लासेस हो रही हैं यूट्यूब पे मेरी। इसमें इस सीरीज़ में मेरा ये नेक्स्ट session है। तो मुझे उम्मीद है आप सभी लोग ही अच्छे होंगे, आप सभी लोगों की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। और स्टार्ट करते हैं आज का session. शुरू करने से पहले let me check is everything working fine और not. All right, तो मेरी आवाज़ सभी को आ रही है I hope. Okay, तो देखिए, शुरू करने से पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा आपको about the Unacademy platform. So Unacademy में बहुत जल्दी आपको प्राइस राइज देखने को मिल सकता है यहाँ पे। तो प्राइस राइजेस अगर आप बीट करना चाहते हो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो, और Subscription के लिए आप मेरा रेफरल कोड यूज़ कर सकते हैं, that is MsalmanLive. MsalmanLive मेरा रेफरल कोड रहेगा। इसका इस्तेमाल करेंगे आप तो आपको 10 से 20% तक का डिस्काउंट यहाँ पे प्राप्त होगा। इसके अलावा Unacademy लाइट के Subscription की अगर बात करूँ, Unacademy लाइट के Subscription में अभी जो आपका करंट प्राइस है वो है टू थर्टी नाइन रुपीज़। तो इसका प्राइस टू थर्टी नाइन रुपीज़ हो गया है और ये आपका सिक्स मंथ का Subscription आपको मिल रहा है इसमें, और ये आपका एक नया ऑफ़र है, तो आप इसे भी ले सकते हैं। इस ऑफ़र को लेने के लिए भी आप रेफरल कोड सेम ही यूज़ कर सकते हैं, MsalmanLive, same referral code यहाँ पर भी यूज़ होगा। शुरू करते हैं आज का session. तो ये है हमारा आज का पहला प्रश्न। <clears throat> आपकी स्क्रीन पर प्रश्न को देखिए और आंसर बताइए कमेंट सेक्शन में, जो भी आपको आंसर इसका लगता है वो आप बताइए मुझे। <clears throat> सॉरी।
The question is related to Drosophila developmental biology. Okay, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आया है वेंट्रलाइज्ड, सुंदरा जी के द्वारा, ventralized. All right, any other better answer to this question? Diksha Gupta ने भी थ्री ही बताया है इसका आंसर। दृष्टि त्रिवेदी थ्री बताते हैं वेंट्रलाइज्ड एम्ब्रियो होगा हमारा। ज़ारा थ्री, गौरी वन बताते हैं डॉर्सलाइज्ड। फोर बताए अनन्या ने डॉर्सो वेंट्रलाइज्ड, यानी डॉर्सल और वेंट्रल दोनों ही आपकी साइड यहाँ पर आ जाएंगी। Okay fine, any other better answer to this question? Okay, discuss करते हैं इसको। देखिए सवाल आपका ये कहता है कि <clears throat> in the case of Drosophila, Drosophila के केस में अ रिसर्चर, एक रिसर्चर ने डेवलप करा है कैक्टस म्यूटेंट, और कैक्टस म्यूटेंट में उसने क्या किया है, उसने कैक्टस प्रोटीन को एब्सेंट कर दिया है थ्रू आउट द एम्ब्रियो, यानी पूरे एम्ब्रियो में कैक्टस प्रोटीन नहीं है कहीं पर भी, कैक्टस इज टोटली एब्सेंट। तो आपको बताना है ये एम्ब्रियो कैसे डेवलप करेगा। तो अगर आपको याद हो थोड़ा बहुत, एम्ब्रियो में डॉर्सल साइड पर क्या चलता है और वेंट्रल साइड पर क्या चलता है। फॉर एग्जांपल, जो ऊपर मैंने सेल बनाया है, मान लीजिए ये डॉर्सल है, और नीचे जो मैंने सेल बनाया है मान लीजिए वेंट्रल है। डॉर्सल सेल में न्यूक्लियस होता है, वेंट्रल सेल पर भी न्यूक्लियस आपको मिलेगा। डॉर्सल साइड पे क्या होता है, गुरकन और टॉर्पीडो की एसोसिएशन होती है, और वेंट्रल साइड पर क्या होता है, गुरकन टॉर्पीडो की एसोसिएशन नहीं होती है।
डोर्सल साइड पे गुरकन टॉर्पीडो की एसोसिएशन होने से एक प्रोटीन है जिसका नाम है पाइप प्रोटीन, इसकी सिंथेसिस बंद हो जाती है और वेंट्रल साइड पर पाइप प्रोटीन की सिंथेसिस कंटिन्यू रहती है। डोर्सल साइड पर पाइप प्रोटीन की सिंथेसिस इनहिबिट होने से कैस्केड ऑफ इवेंट जो होता है वो बंद हो जाता है। एज अ रिजल्ट सेल में डोर्सल नाम का प्रोटीन कैक्टस के साथ बाइंड रहता है, कैक्टस डोर्सल को जाने नहीं देता न्यूक्लियस में। बट वेंट्रल साइड में क्या होता है, पाइप प्रोटीन सिंथेसिस कंटिन्यू रहता है जिससे कि कैस्केड ऑफ इवेंट कंटिन्यू रहता है और फाइनली फॉस्फोरिलेशन हो जाती है कैक्टस की और डोर्सल प्रोटीन न्यूक्लियस में चला जाता है, कैक्टस डिग्रेड हो जाता है। तो अगर कैक्टस प्रोटीन नहीं होगा, कैक्टस प्रोटीन ख़त्म होगा, नहीं होगा अगर, तो डोर्सल न्यूक्लियस में चला जाएगा, क्योंकि कैक्टस जो है डोर्सल को प्रिवेंट करता है न्यूक्लियस में जाने से। Is that correct? तो यहाँ पर क्या होगा, अगर मैं कैक्टस प्रोटीन को डिलीट कर दूं थ्रू आउट द एम्ब्रियो तो डोर्सल न्यूक्लियस में लोकलाइज कर जाएगा, डोर्सल साइड पर भी वेंट्रल साइड पर भी, और जो साइड डेवलप होगी वो वेंट्रल साइड डेवलप होगी। यानी कि अगर हम ये कहें कि कैक्टस प्रोटीन नहीं है तो एग आपका एज अ वेंट्रल डेवलप करेगा, वेंट्रलाइजेशन हो जाएगी आप। ठीक है जी। तो सवाल का आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर थ्री हमारा वेंट्रलाइज्ड हो जाएगा एग। नेक्स्ट प्रश्न पे आ गए हैं। <clears throat> इनमें इसी तरह के ही नाम होते हैं लाइफ साइंसेस के अंदर, तो हमें इसी तरह से इनको याद भी करना पड़ता है। <clears throat> सॉरी। अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, ये भी ड्रोसोफिला से ही रिलेटेड है।
तो आंसर बताइए। <clears throat> सॉरी, धन्यवाद सोनल जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much, thanks a lot. Hello Chhatrapal ji, मैं बहुत अच्छा हूँ छत्रपाल जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप कैसे हैं? तो यहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं वो बता रहे हैं option number three, all right, तो थ्री आंसर बताया जा रहा है अभी तक। चलिए तो हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन कहना क्या चाहता है। देखिए प्रश्न आपका ये कहता है कि in the case of Drosophila, Drosophila के केस में what is the arrangement of microtubules in the oocyte after establishment of anterior posterior axis. देखिए ड्रोसोफिला में होता यह है कि ड्रोसोफिला के एग में <clears throat> एक्सिस जब डेवलप करती है तो जब एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस डेवलप कर जाती है उसके बाद होता यह है कि माइक्रोट्यूब्यूल्स की अरेंजमेंट एक स्पेसिफिक मैनर में हो जाती है एग में। एग में माइक्रोट्यूब्यूल जो है एक स्पेसिफिक मैनर में अरेंज हो जाते हैं। माइक्रोट्यूब्यूल काम करते हैं बिल्कुल ऐसे जैसे कोई रेलवे का ट्रैक होता है, रेलवे ट्रैक की तरह। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो ये रेलवे का ट्रैक है, तो रेलवे के ट्रैक के ऊपर रेल जाती है, ट्रेन जाती है, और ट्रेन किसी भी तरह के सामान को लेके जा सकती है एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन। तो बिल्कुल इसी तरह से ही ये जो माइक्रोट्यूब्यूल होते हैं ये रेलवे ट्रैक की तरह काम करते हैं। इनके ऊपर कुछ प्रोटीन्स बाइंड करते हैं जिन्हें बोला जाता है मोटर प्रोटीन्स, और वो मोटर प्रोटीन एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन पर स्पेसिफिक एमआरएनए और प्रोटीन को लोकलाइज करते हैं। माइक्रोट्यूब्यूल के जो एंड्स होते हैं उनमें पोलैरिटी होती है, यानी कि माइक्रोट्यूब्यूल का एक एंड होता है प्लस एंड, दूसरा एंड होता है माइनस एंड, जिस पे असेंबली और डिसअसेंबली होती है। ये आपने सेल बायोलॉजी में पढ़ा होगा। तो एग के अंदर भी ये जो एंड्स हैं ये अरेंज हो जाते हैं। तो आपको बताना है किस तरह से अरेंजमेंट होती है। तो अरेंजमेंट कुछ इस प्रकार से होती है, माइक्रोट्यूब्यूल का जो प्लस एंड है वो आपका पोस्टीरियर साइड पर रहता है और माइक्रोट्यूब्यूल का जो नेगेटिव एंड है वो आपका एंटीरियर साइड पर रहता है, जिससे जो प्रोटीन जहाँ जाना चाहता है वो चला जाता है। फॉर एग्जांपल अगर कोई प्रोटीन पोस्टीरियर साइड पर जाना चाहता है या कोई एमआरएनए, तो कुछ मोटर प्रोटीन होंगे जैसे कि काइनेजिन वन, वो उसको ले जाएगा कहाँ, पोस्टीरियर साइड पे, यानी वो प्लस एंड डायरेक्टेड प्रोटीन होगा। उसी प्रकार से नेगेटिव साइड पर ले जाएगा और रेस्पेक्टिव एमआरएनए लोकलाइज हो जाएंगे एम्ब्रियो के अंदर। ठीक है, तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर थ्री अगर हम देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है anterior negative end, posterior positive end, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है हमारा। बाकी के आप देखेंगे तो उनमें आगे पीछे है। तो you can see on the screen, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ये टिपिकल एम्ब्रियो है ड्रोसोफिला का, जिसमें दिखाया जा रहा है माइक्रोट्यूब्यूल का अरेंजमेंट। और यहाँ आप यहाँ देखिए, this is the plus end microtubule का पोस्टीरियर साइड पे, this is the negative end at the anterior side. और यहाँ आप देख रहे हैं बाइकॉइड का एमआरएनए कहाँ पे जा रहा है, नेगेटिव साइड पे जा रहा है बाइकॉइड का एमआरएनए, क्योंकि नेगेटिव साइड एंटीरियर साइड होती है और यहीं पे बाइकॉइड लोकलाइज करता है। क्लियर। इसके अलावा <clears throat> पॉजिटिव साइड पर आप देखेंगे तो यहाँ जा रहा है आपका ऑस्कर का एमआरएनए। तो जो ऑस्कर का एमआरएनए होता है वो पॉजिटिव साइड चला जाता है by motor protein, for example kinesin one, और नेगेटिव साइड पे डाइनिन के द्वारा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बीएससी लेवल के क्वेश्चन आते हैं क्या एग्जाम में? ये सोनल जी पूछ रहे हैं। Yes this is life Mansi, basic से कैसे पढ़ें? ओके, देखो सोनल, बीएससी के लेवल के क्वेश्चन आते हैं सीएसआईआर में, लेकिन बहुत सारे नहीं आते, उनकी परसेंटेज बहुत कम होती है। मान लो हंड्रेड में से पाँच क्वेश्चन निकल आएंगे या छः निकल आएंगे, यानी मोर देन नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन तो एमएससी के लेवल के ही होते हैं, डिटेल होते हैं, एग्जैक्ट बीएससी के नहीं होते। हालांकि बीएससी में जो किताबें पढ़ाई जाती हैं वो वही सेम किताबें ही होती हैं जो एमएससी में भी रेफ़र करते हैं, कुछ किताबों को छोड़ के। इसीलिए हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ बीएससी लेवल का पढ़ के हम कर लेंगे सीएसआईआर, क्योंकि कुछ बुक्स काफ़ी डिटेल होती हैं, उनको भी पढ़ना पड़ता है हमें। ऑलराइट, और दूसरा आप पूछ रहे हैं बेसिक से कैसे पढ़ें। बेसिक से पढ़ने के लिए आप सबसे पहले पढ़ो एनसीईआरटी। अगर आपका अगर आपका बेसिक कमज़ोर है और सीएसआईआर की तैयारी कर रहे हो, बहुत ज़्यादा कमज़ोर बेसिक है, तो एनसीईआरटी से शुरू कर सकते हो आप, उसमें बिल्कुल बेसिक बायोलॉजी बताइए। फिर आप उसके बाद बैचलर पे, मास्टर पे और पाथ फाइंडर किताब भी आप पढ़ सकते हो। Path finder book is very good book, वहाँ से भी स्टार्टिंग कर सकते हो आफ्टर द एनसीईआरटी।
ठीक है। It's polarized, does it related with the electron flow और आयंस फ्लो? देखिए लिटरली देखा जाए तो हम यहाँ पे फिजिक्स के लेवल पे बात नहीं कर रहे, हालांकि ये जो मॉलिक्यूल्स हैं अगर आप इन्हें देखोगे डिटेल में जाके तो यहाँ पर वही सब आएगा, लेकिन यहाँ पॉजिटिव नेगेटिव का मतलब ये है कि असेंबली और डिसअसेंबली। पॉजिटिव मतलब वहाँ पे कुछ बन रहा है, ऐड हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है, ऐड हो रहा है, तो वो हो गया पॉजिटिव। नेगेटिव पे वो डिसोसिएट हो रहा है, अलग हो रहा है, सब्सट्रैक्ट हो रहा है, उसके आधार पे रखा गया है ये। यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन का कोई ना कोई खास मतलब नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन का आंसर बताइए। Are you going to solve only development? नहीं मानसी, डेवलपमेंट के अलावा मैं दूसरी चीज़ें भी सॉल्व कर रहा हूँ। Unacademy की स्पेशल क्लास पे मैं प्लांट फिजियोलॉजी करवा रहा हूँ, वहाँ से देख सकते हो आप। इसके अलावा दूसरे चैनल्स पर भी मैं Unacademy पे ही आपका क्वेश्चंस करवाता हूँ। <clears throat> ओके, तो अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 29। तो देखिए होता यह है, जो वेंट्रल साइड होती है हमारी, उस पर एक स्पेसिफिक कैस्केड ऑफ इवेंट चलता है, आपको पता होगा इस बारे में। तो सवाल आपका इसी चीज़ से रिलेटेड है। सवाल आपका ये कहता है the correct order of cascade of event at the ventral side of Drosophila egg is. Correct event बताना है, कैस्केड ऑफ इवेंट। तो आइए देखते हैं क्या इवेंट है। देखिए होता क्या है हमारा, जो वेंट्रल साइड होती है, वेंट्रल साइड पे गुरकन और टॉर्पीडो की एसोसिएशन नहीं होती। यहाँ पे वेंट्रल साइड पे गुरकन टॉर्पीडो एसोसिएट आपस में नहीं करते हैं। एज अ रिजल्ट यहाँ पे एक प्रोटीन है जिसका नाम है पाइप। पाइप नाम का प्रोटीन कॉन्टीन्यूसली सिंथेसाइज होता है। ये पाइप नाम का प्रोटीन करता है sulphation, that is addition of sulphated compounds to the vitelline membrane proteins. Sulphation करता है। सल्फेशन होने से डॉकिंग साइट्स क्रिएट होती हैं। इन डॉकिंग साइट्स पे बाइंड करते हैं प्रोटीन। सबसे पहले आता है जीडी, ठीक है। तो पाइप के बाद आपका क्या आएगा, पहले पाइप है, फिर आएगा जीडी। जीडी को रिकॉग्नाइज करेगा स्नेक।
फिर आ जाएगा स्नेक नाम का प्रोटीन, स्नेक को रिकॉग्नाइज करेगा ईस्टर, फिर आएगा ईस्टर नाम का प्रोटीन। ईस्टर के बाद क्या होगा, ईस्टर की कटिंग हो जाएगी प्रोटियोलाइटिक और इसका फ्रैगमेंट जाके बाइंड करेगा स्पेट्जल नाम के प्रोटीन से, स्पेट्जल, स्पेट्जल। फिर स्पेट्जल की भी प्रोटियोलाइटिक क्लीवेज हो जाएगी और इसका एक फ्रैगमेंट जाके बाइंड करेगा टॉल से, टॉल रिसेप्टर टॉल से बाइंड करेगा। जैसे टॉल से बाइंड करेगा टॉल एक्टिवेट होगा, टॉल बाइंड करेगा ट्यूब से, ट्यूब बाइंड करेगा पहले से, पहले कैक्टस को डिग्रेड कर देगा और डॉर्सल प्रोटीन को आज़ाद कर देगा। तो ये पूरा कैस्केड चलता है हमारा। इसी को मैच करें अगर हम यहाँ, तो पहला वाला तो आपका मैच नहीं कर रहा, ये कह रहा है जीडी और पाइप, तो पहले जीडी फिर पाइप नहीं है। फोर्थ वाले में लिखा है जीडी स्नेक, जीडी के बाद तुरंत स्नेक आ गया, फिर एस्टर स्पेट्जल, चलिए ये ठीक है, फिर आ रहा है पाइप, तो फोर्थ में यहाँ पाइप आ रहा है। थर्ड में आप देख रहे हैं pipe GD ester Spetzler tall tube पहले कैक्टस डॉर्सल। ऊपर आप देखेंगे सेकंड में GD snake ester Spetzler tall tube पहले कैक्टस डॉर्सल। दोनों में ही आपकी सिमिलैरिटी है, बट एक फ़र्क है यहाँ पे, नीचे वाले में जीडी के बाद ईस्टर आ रहा है जबकि जीडी के बाद स्नेक आना चाहिए। ऊपर आप देखेंगे जीडी के बाद स्नेक है, ईस्टर है, स्पेट्जल है, यानी जो ऊपर वाला है वो ज़्यादा करेक्ट है। ऊपर वाला बिल्कुल कंटिन्यूअस सीरीज की बात कर रहा है, तो करेक्ट आंसर हमारा सेकंड हो गया है। थर्ड को आप इसलिए हटा देंगे क्योंकि वहाँ जीडी के बाद स्नेक नहीं आ रहा, डायरेक्ट ईस्टर आ रहा है, जबकि उसके पहले स्नेक भी आता है। ऊपर वाले में पाइप नहीं है, दैट इज करेक्ट, बट यहाँ पे हम सेलेक्ट कर रहे हैं 90% सही में और 100% सही में। नीचे वाला 90% सही है, ऊपर वाला 100% सही है, क्योंकि नीचे वाले में जीडी के बाद स्नेक आना चाहिए, वो नहीं आ रहा, डायरेक्ट ईस्टर आ रहा है। समझ रहे हो? तो इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में आ जाते हैं जिसमें एक कम सही और एक ज़्यादा सही, तो हमें ज़्यादा सही को भी लेना पड़ता है। ठीक है, हाँ ये ऐसा भी होता है लीजा, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो, बट मेरे कहने का यहाँ पे ये मतलब था कि वहाँ पे जो है ज़्यादा कंटिन्यूटी नहीं बन रही, कॉन्टीन्यूटी कहाँ पे ज़्यादा बन रही है, मैक्सिमम बन रही है, उसके आधार पे हम आंसर देख रहे थे वहाँ। ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, अब ये वाला क्वेश्चन देखिए। ओके, तो यहाँ पे गौरी ने वन बताया है, दीक्षा ने सेकंड, बाकी सबने सेकंड बताया। उसके बाद क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिए दोस्तों। सवाल आपका गिलबर्ट से ही है। देखिए सवाल आपका ये कहता है, if an early cleavage stage, शुरुआती क्लीवेज की स्टेज में बाइकॉइड म्यूटेंट ड्रोसोफिला, तो इसने बोल दिया है कि आप काम कर रहे हो एक ऐसे ड्रोसोफिला पे जो बाइकॉइड का म्यूटेंट है, उसमें बाइकॉइड नहीं है। Clear? Drosophila embryo is injected with the bicoid mRNA at the middle, middle में इंजेक्ट कर दिया, यानी एक एम्ब्रियो था जिसमें बाइकॉइड सेंटर में डाल दिया आपने, जिसके अंदर बाइकॉइड पहले से नहीं था, पहले से नहीं था, आपने सेंटर में डाला। अब हमें ये पता है bicoid is a head morphogen, यानी अगर इसकी हाईएस्ट कंसंट्रेशन जहां होगी वहां वो हेड बनाएगा। तो यहाँ होगा क्या, मिडल में आपका हेड जनरेट होगा और बाकी दोनों जगह पे आ जाएंगी टेल, तो टेल हेड टेल इस तरह से बनेगा ये। तो देखिए ड्रोसोफिला का ये केस दिया हुआ है गिलबर्ट के अंदर भी आप देख सकते हो यहाँ, you can see here this is the egg and this is bicoid mutant egg and you added bicoid in the middle, so it will develop as head in the center या मिडल, और दोनों साइड क्या होगी, टेल होगी। तो पहला ऑप्शन कहता है head develops at both poles, ये गलत है। Third statement head develops only at the posterior pole, ये भी गलत। Fourth head develop only at the posterior pole, ये भी गलत। और second tail develop at both poles, तो हमने इनडायरेक्टली बोल दिया यहाँ टेल आ जाएंगी दोनों तरफ और बीच में हेड तो होगा ही। सही आंसर क्या था, सेकंड था हमारा।
<coughs> सॉरी <coughs> सॉरी सर, ये पीवाईक्यू है क्या? शिप्रा जी पीवाईक्यू नहीं है ये, ये क्वेश्चन मैंने फ्रेम किए हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए और कोशिश की है पीवाईक्यू के जैसे क्वेश्चन बनाने की। पीवाईक्यू को हम एक तरह से प्रैक्टिस कर रहे हैं, उनके जैसे क्वेश्चन फ्रेम करने की कोशिश कर रहे हैं। पीवाईक्यू जब होगा तो मैं बता दूंगा, उस वहाँ लिखा होगा पीवाईक्यू है। Which of the following part of the bicoid mRNA if deleted will resulting into non-localization of the bicoid at the anterior pole? <coughs> Sorry, question ध्यान से पढ़िएगा दोस्तों, पार्ट बी के जैसा सवाल है आपका, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। Very good, option number one. और लेट मी सी अगेन, थ्री बताया है लीजा ने, Narmada three, Sundara one, five prime UTR, Sulabha three और थ्री प्राइम यूटीआर, छत्रपाल साहब ने वन बताया है, five prime UTR, Gauri three, Zara one, Diksha one, और राजिक खान जी ने सेकंड बताया है फाइव प्राइम कैप। ठीक है। <clears throat> देखिए प्रश्न आपका क्या कहता है। प्रश्न कहता है which of the following part of bicoid mRNA, bicoid के एमआरएनए में से मैं कौन सा पार्ट डिलीट कर दूंगा जिससे वो लोकलाइज नहीं हो पाएगा एंटीरियर पोल पर। देखो जो नर्स सेल्स होते हैं वो रिलीज करते हैं बाइकॉइड, नैनोस, इन सबको रिलीज करने के बाद ऊसाइट में आ जाते हैं। ये ऊसाइट में आने के बाद इनको ट्रांसपोर्ट होना होता है इनके रेस्पेक्टिव एरियाज पर, जैसे कि बाइकॉइड होना चाहिए एंटीरियर साइड पे, नैनोस होना चाहिए पोस्टीरियर साइड पे, हंचबैक होना चाहिए एंटीरियर साइड पे, कॉडल होना चाहिए पोस्टीरियर साइड पे। तो इनके एमआरएनए को, बाइकॉइड के एमआरएनए को या नैनोस के एमआरएनए को ले जा ले जाने में मदद करते हैं कुछ प्रोटीन्स। वो प्रोटीन एमआरएनए पे कहीं बाइंड करते हैं। अब अगर मैं उस एरिया को डिलीट कर दूं तो वो लोकलाइज नहीं हो पाएगा, उसकी प्रॉब्लम आएगी लोकलाइजेशन में। तो वो कौन सा एरिया है? देखो एमआरएनए में फाइव प्राइम यूटीआर होता है और थ्री प्राइम यूटीआर होता है, अनट्रांसलेटेड रीजन। तो ये होता है हमारा फाइव प्राइम यूटीआर नहीं होता, ये होता है हमारा थ्री प्राइम यूटीआर। तो दो प्रोटीन है, एक का नाम है एक्सुपरेंशिया एक प्रोटीन का नाम है एक्सुपरेंशिया और दूसरे का नाम है स्वेलो। ये दोनों बाइंड करते हैं थ्री प्राइम यूटीआर पे बाइकॉइड एमआरएनए के और लोकलाइजेशन में मीडिएटर का काम करते हैं। तो अगर मैं थ्री प्राइम यूटीआर को डिलीट कर दूंगा बाइकॉइड से तो वो लोकलाइज नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर क्या था? थ्री। तो गिलबर्ट के अंदर भी इस चीज़ के बारे में क्लियरली मेंशन किया हुआ है, हो सकता है एग्जाम में आ जाए, हमने पढ़ लिया तो ठीक है। फिर next question on the screen. अगर डिलीट नहीं होगा छत्रपाल तो, तो वो लोकलाइज हो जाएगा एंटीरियर साइड पर, क्योंकि थ्री प्राइम यूटीआर जो एक प्लेटफॉर्म का काम करता है। ज़्यादातर मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में क्या होता है, जो एमआरएनए का थ्री प्राइम यूटीआर होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है एमआरएनए के रेगुलेशन में। For example, if you want to delete the mRNA, if you want to degrade the mRNA, if you want to localize the mRNA, तो थ्री प्राइम यूटीआर एक प्रकार का प्लेटफॉर्म की तरह काम करता है जिसपे अलग अलग टाइप के एमआरएनए, माई आरएनए और प्रोटीन्स बाइंड करते हैं और रेस्पेक्टिव फंक्शन देते हैं जो भी उनको देना है। ये मैं टॉपिक करवा चुका हूँ ऑल्टरनेटिव पॉलीएडिनाइलेशन में। एक एक टर्म होती है जिसे कहते हैं ऑल्टरनेटिव पॉलीएडिनाइलेशन, वहाँ पर भी इसका यूज़ होता है। जैसे ऑल्टरनेटिव स्प्लाइसिंग होती है ना, बिल्कुल ऐसे ही होता है। One second one second okay, तो आंसर क्या होना चाहिए? लीजा जी ने बताया है डॉर्सलाइज्ड, सुलभा श्रीवास्तव जी ने वेंट्रलाइज्ड बताया वेंट्रल, मुकेश ने बताया है वेंट्रल, <clears throat> मेजॉरिटी ने बताया है वेंट्रल। अच्छी बात है। ओके, गौरी ने वन बताया है, ज़ारा ने भी सेकंड, मोनिका ने भी सेकंड।
<clears throat> तो अभी तक का तो ये है सिनेरियो कि ज़्यादातर लोगों ने सेकंड ही बताया है। चलिए सवाल पे आते हैं। सवाल आपका ये कहता है कि इन एन एक्सपेरिमेंट, एक प्रयोग में अ रिसर्चर ओवर एक्सप्रेस्ड, किसी रिसर्चर ने ओवर एक्सप्रेस करा दिया, यानी नॉर्मल से ज़्यादा एक्सप्रेशन दे दिया मिरर प्रोटीन का, मिरर प्रोटीन का throughout the Drosophila embryo, the embryo will develop as. अगर आप मिरर प्रोटीन को ओवर एक्सप्रेस करवा देंगे तो ये क्या करेगा? तो देखिए होता ये है, जो डॉर्सल साइड होती है वहाँ पर गुरकन और टॉर्पीडो की एसोसिएशन होती है। गुरकन और टॉर्पीडो एसोसिएट करते हैं कहाँ? डॉर्सल साइड पर। टॉर्पीडो रिसेप्टर जैसे ही बाइंड करता है गुरकन से, इट बिकम्स एक्टिवेटेड, और एक्टिवेट होने के बाद ये बनाता है एक प्रोटीन को जिसका नाम है मिरर प्रोटीन। मिरर एक प्रकार का ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर होता है, और मिरर का क्या काम है? Mirror inhibit the synthesis of the pipe protein. Mirror pipe की सिंथेसिस को बंद करता है, और पाइप की सिंथेसिस बंद हो जाती है तो कैस्केड ऑफ इवेंट बंद हो जाता है। कैस्केड ऑफ इवेंट बंद हो जाता है तो कैक्टस प्रोटीन और डॉर्सल आपस में बाइंड रहते हैं, और डॉर्सल प्रोटीन न्यूक्लियस में नहीं जा पाता। एज अ रिजल्ट वो साइड बनती है डॉर्सल साइड। तो अगर मिरर प्रोटीन होगा तो डॉर्सल साइड बनाएगा, पूरे एग में होगा तो पूरे एग को ही डॉर्सल वो कर देगा। सही है? तो करेक्ट आंसर क्या है? Option number one, dorsal, dorsalised egg. ठीक है, समझ में आया ना? तो यहाँ पे देखिए इस फिगर में, this is the nucleus of the oocyte, gurken protein binding to the torpedo receptor, activating the mirror transcription factor, it further inhibiting the pipe protein and becomes the dorsal या मेकिंग डोर्सल। ये क्वेश्चन तो आसान है।
Which of the following protein is a kinase that works in a cascade of events at the ventral side? इनमें से कौन सा प्रोटीन होता है जो काइनेज होता है एक प्रकार का, जो काम करता है वेंट्रल साइड पर? तो बेसिकली हम फोकस कर रहे हैं ड्रोसोफिला की माइन्यूट चीज़ों पर। हालांकि आपको तो सब कुछ आता है पहले से ही, बट हम फिर भी प्रैक्टिस कर रहे हैं ताकि चीज़ों को रिफ्रेश कर लें माइंड में और ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ कर लें, ताकि एग्ज़ाम तक हमारे माइंड रिफ्रेश रहे एकदम और सारी चीज़ें हमारे माइंड में बिल्कुल ताज़ा रहें। तो रिफ्रेश करते रहिए माइंड को, रिवाइज़ करते रहिए। अभी जितने भी दिन बचे हैं आपके, रिवाइज़ करिए, बहुत ज़्यादा रिवाइज़ करिए, करते रहिए करते रहिए, एग्ज़ाम में बहुत फ़ायदा होगा। सो ऑप्शन नंबर थ्री, ओके, चलिए आपकी बात मान लेते हैं इस बार। तो देखिए ये कहता है काइनेज कौन है। काइनेज आपके ऐसे प्रोटीन होते हैं जो ऐड करते हैं फॉस्फेट को, फॉस्फोरिलेशन करते हैं। और यहाँ पे जो काइनेज है वो है ट्यूब नहीं है, वो वो है स्पेट्जल भी नहीं है, वो है पहले। तो पहले काइनेज होता है एक प्रकार का, और ये करता क्या है, डॉर्सल नाम का प्रोटीन बाइंडेड रहता है कैक्टस से, ये कैक्टस को फॉस्फोरिलेट कर देता है और उसकी डिग्रेडेशन करवा देता है। As a result dorsal free हो जाता है, न्यूक्लियस में चला जाता है और वेंट्रल साइड बनाता है। अगले क्वेश्चन पे आने से पहले छोटी सी इंफॉर्मेशन देना चाहूँगा, जस्ट फ्यू सेकंड्स की। देखिए मेरा टेलीग्राम ग्रुप है Mohd Salman Unacademy, मेरे टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हो। इसको ज्वाइन करने के मल्टीपल बेनिफिट हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट आपको ये है कि प्रैक्टिस कर पाओगे एग्ज़ाम की, अपडेटेड रहोगे एग्ज़ाम से रिलेटेड, और आपके ही जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे जो तैयारी कर रहे हैं और फ्यूचर के साइंटिस्ट हैं और आप भी बनने वाले हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी जर्नी को बूस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें मेरे से रिलेटेड क्लासेस, अपडेट्स भी आते रहते हैं। कम्युनिटी की बात करते हैं तो Unacademy कम्युनिटी एक ग्रुप है Educator का, जिसमें भी आपके ग्रुप्स बने हुए हैं स्टूडेंट्स के और अपडेट आता रहता है Unacademy से रिलेटेड, ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। Subscription की बात करें दोस्तों तो Subscription आपके तीन प्रकार के हैं। आइकॉनिक का है जिसमें वन इस टू वन मेंटरशिप है, डाउट सॉल्विंग है, interview prep and the benefits of plus, all benefits of plus. Plus की बात करें तो daily life class, quiz, live test, structured course, unlimited access, यानी प्लस में आपको सभी Educator की क्लास मिलेंगी, ऑल सेशंस रिकॉर्डेड और लाइव।
देन है लाइट Subscription, जिसमें टेस्ट सीरीज़ मिलती है और प्रीवियस ईयर पेपर्स की एक्सेस मिलती है। और इसका अमाउंट आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। रेफरल कोड आप यूज़ करेंगे MsalmanLive for the discount. Thank you. अब आ जाते हैं आगे। देखिए एक पीवाईक्यू ले आया हूँ मैं 2022 का ही, तो अभी एकदम 2022 का पीवाईक्यू है ये, गर्मा गर्म, अभी जो हमारा फरवरी में एग्ज़ाम हुआ है। एक बार ये भी देख लेते हैं, फिर हम आगे चलते हैं। तो बताइए answer. When should I start to join for December NET? Munzir, next exam के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो ये वाले CSIR के एग्ज़ाम के बाद, मतलब सितंबर के बाद नेक्स्ट जो महीना आ रहा है, या तो सितंबर के एंड में कर सकते हो या सितंबर के बाद जो अक्टूबर है उसकी स्टार्टिंग में कर सकते हो, यानी एग्ज़ाम के बाद कर लेना, वो ज़्यादा ठीक रहेगा। नए नए बैचेस स्टार्ट होते हैं उसमें। ज्योति ने बताया है थ्री, लीज़ा ने बताया है बी और सी यानी सेकंड ऑप्शन, गौरी ने वन बताया है, सुलभा ने वन, दीक्षा ने टू बताया है। ठीक है, क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूजिंग है, बट अगर आप सारी स्टेटमेंट्स ध्यान से पढ़ेंगे तो बहुत आराम से एलिमिनेट कर लेंगे आप गलत को। छत्रपाल जी ने बताया है सेकंड। चलिए सवाल पढ़ते हैं। देखिए सवाल आपका ये कहता है कि the dorsal protein is involve in generating dorsal ventral polarity in the Drosophila. ये बात बिल्कुल ठीक है, हमें पता है डोर्सल प्रोटीन का रिलेशनशिप होता है ड्रोसोफिला में डोर्सल वेंट्रल एक्सिस बनाने में। The following statements were made regarding the activity of the dorsal protein in establishing the DV polarity, यानी जनरल बात बोल दी। आगे कहा है भाई चार स्टेटमेंट दे रहे हैं आपको, A B C D, marker कहाँ चला जाता है, ये रहा।
चार स्टेटमेंट दी गई है, अब बताया है करेक्ट कॉम्बिनेशन। तो एग्जाम में सबसे पहले नीचे भी देख लेना कि पूछ क्या रहा है, वो इनकरेक्ट भी पूछता है कभी कभी। पहली स्टेटमेंट पढ़ते हैं। पहली स्टेटमेंट कहती है इन एम्ब्रियोज, ऐसे एम्ब्रियो में that lack the gurken protein, जिसमें गुरकन नहीं है, कहीं पर भी नहीं है गुरकन, dorsal protein is not localised और translocated to the nucleus of the follicle cell which then causes the ventralization of the embryo. ये स्टेटमेंट 99% ठीक है, सिर्फ 1% की गलती है, थोड़ा शब्दों से खेला है उसने। ये कहता है कि ऐसे एम्ब्रियो जिसमें गुरकन नहीं है, अब अगर गुरकन नहीं होगा तो टॉर्पीडो से बाइंड नहीं करेगा, टॉर्पीडो से बाइंड नहीं करेगा तो पाइप प्रोटीन कंटिन्यूअसली बनता रहेगा, पाइप प्रोटीन बनता रहेगा तो कैस्केड ऑफ इवेंट चलता रहेगा, कैस्केड ऑफ इवेंट चलेगा तो डॉर्सल न्यूक्लियस में जाएगा और वेंट्रल साइड बनेगी। यहाँ कहता है कि डॉर्सल न्यूक्लियस में नहीं जाएगा, तो ये हो गया हमारा गलत, तो ए हो गया गलत। तो हम हटा देंगे ऑप्शन नंबर वन को और हटा देंगे ऑप्शन नंबर फोर को। समझ में आ रहा है ना दोस्तों? अब बच गया बी, सी और सी डी। सी दोनों में कॉमन है तो एक तरह से मैं मान सकता हूँ सी ठीक ही होगा, फिर भी पढ़ लेंगे। हमें डी स्टेटमेंट से पता चल जाएगा और बी से पता चल जाएगा क्या सही है क्या गलत है। स्टेटमेंट नंबर बी पढ़ते हैं। Though dorsal protein act as a morphogen, it is found throughout the syncytial blastoderm of the early Drosophila embryo. ये कहता है हालांकि डॉर्सल प्रोटीन एक मॉर्फोजन होता है, ये थ्रू आउट सिंसिशियल ब्लास्टोडर्म मिलता है अर्ली एम्ब्रियो में। देखिए ये स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। अब चलिए एक बार को मान लेते हैं कि आपको ये स्टेटमेंट नहीं पता, क्योंकि होता है एग्जाम में हमें पूरी स्टेटमेंट नहीं आती होती, चाहे हम कितना ही पढ़ लें, ऐसा होता है। तो बाकी की देख लेते हैं। सी तो देखो दोनों में कॉमन है, सी तो ठीक ही होगा, फिर भी सी पढ़ लेते हैं। सी क्या कहता है? In embryo that lack cactus protein, ऐसे एम्ब्रियो जिसमें कैक्टस प्रोटीन नहीं होता, डॉर्सल प्रोटीन मिलता है न्यूक्लियस में विद वेंट्रल फेट। ठीक है, बिल्कुल सही। शुरू में मैंने क्वेश्चन बताया था एक, cactus mutant make that ventralised egg. सही बात है, कैक्टस नहीं होगा तो डॉर्सल न्यूक्लियस में जाएगा और वेंट्रल साइड बनाएगा। अब आइए डी पर। डी क्या कह रहा है? अगर डॉर्सल प्रोटीन को मैं ब्लॉक कर दूं, यानी बंद कर दूं, from entering into the nucleus, अगर मैं डॉर्सल को न्यूक्लियस में ना जाने दूं तो कौन सी साइड आएगी? अगर डॉर्सल न्यूक्लियस में नहीं जाएगा तो कौन सी आएगी? डॉर्सल साइड आएगी। जब डॉर्सल न्यूक्लियस में नहीं जाता तो डॉर्सल आती है, जब आपका जाता है तो वेंट्रल आती है, डॉर्सल साइड आएगी। यानी ऐसे जीन एक्सप्रेस करेंगे जो डॉर्सल बनाते हैं। आगे कहता है the gene responsible for specifying Dorsal cell are not transcribed. ये कह रहा है कि डोर्सल वाले जीन नहीं ट्रांसक्राइब होंगे। गलत स्टेटमेंट है, वो होंगे क्योंकि डोर्सल जब न्यूक्लियस में नहीं जाता तो डोर्सल साइड आती है। तो ये स्टेटमेंट हमारी कैसी हो गई है, गलत हो गई है। डी गलत, statement option number three eliminated and the correct answer will be option number two, B और सी। ठीक है जी। तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आए ना दोस्तों, तो जल्दबाजी में आंसर मत लगाना, जल्दबाजी मत करना बिल्कुल भी, दो तीन बार पढ़ लेना अगर आपको डाउट हो रहा है तो। अगर आप एक हज़ार परसेंट श्योर हैं फिर तो लगा दो, लेकिन कहीं पर हल्का सा माइंड आपसे ये कह रहा है कि नहीं यार स्टेटमेंट में मज़ा नहीं आ रहा मुझे, कुछ तो गड़बड़ है, दया कुछ तो गड़बड़ है इसमें, तो क्या करो, थोड़ी देर बाद पढ़ लेना, कोई दूसरा क्वेश्चन देख लो। ज़्यादा टाइम बर्बाद मत करना किसी एक प्रश्न पे, आपका बहुत सारा टाइम वेस्ट हो जाएगा नहीं तो। अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। तो हमारा अगला session कल आएगा, हमारा अगला session कल तीन बजे होगा। इसमें मैं हो सकता है कोई दूसरा टॉपिक सेलेक्ट करूं, तो आप कल भी आइएगा क्लास के लिए। इस क्वेश्चन के अंदर दो दो ऑप्शन सही हो रहे हैं, दो ऑप्शन सही हो रहे हैं, तो मैं इसके ऑप्शन बदल देता हूँ। मैं नीचे लिख रहा हूँ option, option number one A C, option number two A B C, option number three A B और ऑप्शन नंबर फोर सी डी और ई। ठीक है, इस क्वेश्चन में दो ऑप्शन सही निकल रहे हैं, तो आप नीचे वाले ऑप्शन जो मैंने लिख दिए हैं फिलहाल आप उनको कंसिडर कर लो।
Let me see again. Okay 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 okay, ठीक है। <clears throat> नहीं, इन पांचों में ही लगाना है आपको, इन पांचों में ही लगाओ, इसी में सही आंसर छुपा है। इसको मैं डिस्कार्ड कर देता हूँ। इन पांचों में ही सही आंसर है, एक सही आंसर है, पांचों में से कोई एक सही है, दो सही नहीं है। ठीक है, समझ में आ रहा है ना? दो सही नहीं है, कोई एक सही है। अब देखो मैं पढ़ लेता हूँ, आपको समझा देता हूँ। सवाल कह रहा है the development of dorsal ventral axis, एक second, development of dorsal ventral axis of Drosophila is initiated. Drosophila में डोर्सल वेंट्रल एक्सिस शुरू हो जाती है कब? नीचे से शुरू करता हूं मैं, पांचवें ऑप्शन से। पांचवा कह रहा है जब स्पर्म एंटर करता है माइक्रोपाइल के द्वारा और बनाता है एंटीरियर पोस्टीरियर। ये गलत स्टेटमेंट है, गलत है। फोर्थ, होम्योटिक जीन स्पेसिफाई करते हैं फेट, ये भी गलत है, आपको पता है ये भी गलत है। C, terminal group protein torso setup करता है एंटीरियर पोस्टीरियर पोल, ये भी गलत है। अब आपको कंफ्यूजन है बी और ए में, मैं आपकी कंफ्यूजन दूर करता हूं। बी कहता है टॉल रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाते हैं after fertilization leading to nuclear localization of dorsal protein. देखिए आफ्टर फर्टिलाइजेशन का मतलब है स्पर्म के आने के बाद, <clears throat> स्पर्म की एंट्री के बाद। स्पर्म का कोई रोल नहीं होता एक्सेस स्पेसिफाई करने में ड्रोसोफिला के अंदर, स्पर्म कोई रोल यहाँ पे प्ले नहीं करता, तो ये हमारी स्टेटमेंट गलत है। ए स्टेटमेंट क्या कह रही है? The asymmetric synthesis of pipe protein occur in the egg. Asymmetric synthesis का मतलब क्या होता है? एसिमेट्रिक का मतलब है कहीं हो रही है कहीं नहीं हो रही। डोर्सल वेंट्रल एक्सिस में आपको पता है डोर्सल साइड पे गुरकन टॉर्पीडो बाइंड करता है, पाइप प्रोटीन की सिंथेसिस बंद हो जाती है, और अगली साइड पे क्या होता है, चालू रहता है क्योंकि वहां गुरकन नहीं है। तो it is a asymmetric synthesis of pipe. तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। समझ गए ना? तो यहाँ पे देख सकते हो ये इमेज में डोर्सल साइड पे Gurken torpedo association, pipe protein inhibited, ventral side पे no association, pipe protein continuously synthesized. <clears throat> Next question, with reference to Drosophila developmental biology, what are realisator genes? Realisator gene कौन होते हैं बताइए आंसर के बारे में पढ़ा है किसी ने थोड़ा बहुत? <clears throat> सॉरी, रियलिसेटर जीन्स गूगल, गूगल पे नहीं मिल रहा क्या? फोर्थ बताया सुंदरा ने, सुलभा ने फोर बताया है, हम्म, प्रवीण ने थ्री बताया है <clears throat> और इतिश्री ने फोर बताया है। लीजा ने कहा है पता नहीं, हो सकता सेकंड हो। दीक्षा ने सेकंड बताया है। गूगल पे तो मिलना चाहिए था यार, ये क्यों नहीं मिल रहा? चलिए देखिए, मैं आपको समझाता हूँ क्या यहाँ पे हो क्या रहा है। आप में से कुछ लोग ठीक बता रहे हैं आंसर। देखिए, आपको पता होगा जो ड्रोसोफिला है उसमें जीन्स के ग्रुप होते हैं, एक के बाद एक एक्सप्रेस होते हैं। जैसे कि मैटरनल जीन <clears throat> शुरुआत में आते हैं मैटरनल जीन्स, फिर आ जाते हैं बाद में फर्टिलाइजेशन के बाद गैप जीन्स, फिर आते हैं पेयर रूल जीन्स, फिर आते हैं सेगमेंट पोलैरिटी जीन्स, फिर आते हैं होम्योटिक सेलेक्टर जीन्स। अभी क्या है कि होम्योटिक सेलेक्टर जीन के बाद भी कुछ जीन ऐसे हैं जो आते हैं जिनके बारे में अभी ठीक से नहीं मालूम।
ऐसे कौन से जीन हैं वो जो होम्योटिक सेलेक्टर जीन के टारगेट होते हैं, उनके बाद आते हैं, जो फाइनली आपका काम करते हैं किसी भी ऑर्गन को, प्राइमोर्डिया को डेवलप करने में, उन्हीं को रखा गया है रियलिसेटर जीन्स में। ठीक है, तो पहला आंसर तो गलत है, those genes that are target for the gap genes, ये गलत है। सेकंड हमारा those genes that are target for the homeotic gene, ये बिल्कुल ठीक है, होम्योटिक प्रोटीन के टारगेट हैं वो, ठीक है। और थ्री ये भी गलत है, ये भी गलत है, तो सही आंसर है होम्योटिक जीन्स। तो इसी बहाने कुछ नया सीख लिया। तो ये आज का हमारा आखिरी प्रश्न है, ज़रूरत से ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, इसका आंसर तो कोई गलत मत करना। चौथा इमेज आपको नज़र नहीं आ रहा होगा, चौथा इमेज मैं बना देता हूँ, ये थोड़ा सा कुछ प्रॉब्लम हो रहा है आज, इस वजह से नज़र नहीं आ रहा। <clears throat> सॉरी। ठीक है दोस्तों, तो आज का हमारा आखिरी प्रश्न है ये। मुझे उम्मीद है आपको आज का session पसंद आया होगा, कुछ सीखने को मिला होगा, प्रैक्टिस हुई होगी आपकी। अगर पसंद आया है तो session को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट सेक्शन में अपने सुझाव दीजिएगा वैल्यूएबल। इस क्वेश्चन के बाद मैं आपको अगले session में मिलूंगा कल। कल कुछ नया टॉपिक लेकर आ सकता हूं मैं, तो रिवाइज करते रहिएगा। ठीक है, प्रश्न आपका कहता है which of the following, निम्नलिखित में से कौन सा एम्ब्रियो शो कर रहा है पेयर रूल जीन्स को। पेयर रूल जीन का एक स्पेसिफिक पैटर्न होता है जो होता है जीब्रा पैटर्न। जीब्रा स्ट्रिप्स होती हैं उसमें, जीब्रा जैसे वो जीब्रा होता है ना, उसके स्ट्राइप्स होती हैं, कई सारी धारियां होती हैं। इस तरह से पेयर रूल जीन्स में भी होती हैं, लगभग सेवन सेवन होती हैं, ऑल्टरनेटिव होती हैं, ऑल्टरनेटिव। तो अगर यहाँ देखोगे तो मैच करेगा सेकंड ऑप्शन से। सेकंड हमारा पेयर रूल जीन की बात कर रहा है, ठीक है। तो ये एक एक करके एक्सप्रेस होते हैं बाई आपका maternal gene, gap gene, pair rule gene, segment polarity gene. All right दोस्तों, आप सभी का धन्यवाद आ-, आने के लिए, session को अटेंड करने के लिए। मैं आपसे मिलूंगा अब अगली क्लास में, जो कि कल होगी रात, अ, शाम को तीन बजे, अ, दोपहर को तीन बजे, सॉरी। तो कल दोपहर को तीन बजे हमारा अगला session होगा। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much. पढ़ते रहिए आप लोग, हम मिलेंगे आपसे कल।